Hello students, welcome to S W T B com classes. आज हमारा टॉपिक है delegation of Authority. आइए जानते हैं delegation of Authority एक्चुअली होता क्या है। Delegation of authority refers to a process of sharing of task और responsibility and authority between a manager and his subordinate. Simple way में समझा जाए तो delegation of Authority एक प्रोसेस है जो काम बांटता है, सिंपली काम बांटता है। कैसे, आइए जानते हैं एग्जाम्पल में। मान लीजिए अनुष्का एक कंपनी में मैनेजर है, उसके नीचे तीन सुपरवाइज़र हैं, विराट, रणवीर और सलमान। अनुष्का बहुत परेशान रहती है, उसको अपने काम को लेकर के, उसको प्रोडक्शन वर्क को चेक करना हो गया, एम्प्लॉयज़ टाइम पर है नहीं है देखना हो, हो गया, या बार बार किसी लीगल डॉक्यूमेंट साइन करना हो गया, इसलिए वह परेशान रहती है। फिर वह करती क्या है कि वह अपने पावर्स को, अपने अधिकारों को कुछ डेलीगेट करती है। वो विराट को प्रोडक्शन वर्क की डिटेल में डिटेल लाने में व्यस्त कर देती है, रणवीर को एम्प्लॉयज़ टाइम पे है नहीं है वो चेक करने के लिए दे देती है, सलमान को लीगल डॉक्यूमेंट में साइन करने का अधिकार दे देती है। इससे होता क्या है, उसकी कुछ ड्यूटीज़, कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी और कुछ Authority share हो जाती हैं। Delegation of Authority से ही वर्क डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है अनुष्का का और कंपनी स्मूथ फंक्शनाइजेशन करने लगती है। इससे अनुष्का भी खुश, वर्कर भी खुश और बॉस भी खुश। आइए अब delegation of Authority के कुछ एलिमेंट्स के बारे में जानते हैं। पहला Authority, दूसरा रिस्पॉन्सिबिलिटी और तीसरा अकाउंटेबिलिटी। चलिए इनको थोड़ा डिटेल में देखा जाए। पहले नंबर पे आता है Authority. Authority को सिंपल वे में समझा जाए तो इसका मतलब होता है एक इंडिविजुअल का right to command his subordinate और वह एक्शन ले within scope of his position. यहाँ पे स्कोप का अर्थ है क्षेत्र। सेकंड आता है responsibility. It means duty of an individual और obligation of an individual to carry out the assigned duties. मतलब एक इंडिविजुअल का कर्तव्य कि वह जो ड्यूटीज़ असाइंड हैं उनको कैरी आउट करे, परफॉर्म करे। थर्ड आता है accountability. It means obligation to carry out responsibility. It means being answerable for final outcome. If it is helpful to you then do subscribe and share with your friends. Thanks for watching.